तो यहाँ पर आप सीखने वाले हैं english padhna और english के जो छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं जिनको पढ़ा जाएगा उनका हिंदी में अनुवाद करना, उनका हिंदी में मतलब। तो english में कैसे सेंटेंसेस बनाया जा रहा है और उसका हिंदी में क्या अर्थ निकल रहा है, ये दोनों ही चीज़ें आप सीखेंगे। और यहाँ पर टेंसेस की मदद से ही सारे वाक्य बनाए जा रहे हैं, तो कैसे उनको बनाया जाता है, क्या नियम होते हैं, तो ये सारे example आपको टेंसेस के ही यहाँ पर नज़र आएंगे। तो चलिए देखिए, यहाँ पर सबसे पहले है जैसे कि पूजा एंड राहुल, दो जनों का नाम है, यानी कि ये सब्जेक्ट है, करता है, और ये प्लूरल है, बहुवचन है क्योंकि दो है। फिर यहाँ पर है डू, ये जो डू है ना, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब है। जब नकारात्मक वाक्य बनाते हैं तो डू और डज का यूज़ होता है Present indefinite tense में, जिसको सिंपल प्रेजेंट टेंस भी बोलते हैं। कोई नहीं करता है, नहीं करती है, नहीं करते हैं, ऐसा हिंदी में अर्थ निकल कर आता है। Pooja and Rahul do not, अब ये नहीं करते हैं, क्या नहीं करते हैं? पसंद, लाइक का मतलब होता है पसंद, तो पसंद नहीं करते हैं। Pooja and Rahul do not like each other, यानी कि एक दूसरे को, एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं। क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट जो है प्लूरल था, बहुवचन था, इसलिए डू का यूज़ हुआ है। सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो डज का यूज़ होता है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं अमित एक वचन करता है, इसलिए डज नॉट यानी कि डज का इस्तेमाल हुआ है। अमित डज नॉट नहीं पसंद करता है, अमित नहीं पसंद करता है। लाइक, लाइक है यानी नहीं पसंद करता है, does not like. To eat खाना, अमित जो है खाना पसंद नहीं करता है। अब क्या खाना पसंद नहीं करता है? राइस एंड करी, राइस और करी खाना जो है अमित पसंद नहीं करता है। आगे है आई डू नॉट, अब ये जो आई है ना, देखने को लग रहा है कि आई का मतलब एक वचन करता है, लेकिन आई जो है इसके साथ आपको डू का प्रयोग करना है। तो आई डू नॉट लव, मुझे आ, पसंद नहीं है, पसंद नहीं है। लव का मतलब भी यहाँ पर पसंद आना, अच्छा लगना, बहुत अच्छा लगना। टू प्ले, टू प्ले का मतलब खेलना, फुटबॉल यानी फुटबॉल, ये फुटबॉल खेलना अधिक पसंद नहीं है, बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। I do not love to play football, तो आई के साथ जो है डू हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल हुआ है। फिर आगे है द किंग, एक वचन करता है इसलिए डज आया है। डज नॉट हेल्प, हेल्प का मतलब मदद करना, तो किंग जो है, राजा जो है मदद नहीं करता है किसकी? द पुअर की, यानी कि गरीबों की। राजा गरीबों की मदद नहीं करता है। The king does not help the poor. फिर आगे है फादर, फादर जो है एक वचन करता है इसलिए डज का इस्तेमाल हुआ है, तो यहाँ पर डू और डज के साथ नॉट लगा हुआ है। ये जो example है ये Present indefinite tense के नेगेटिव सेंटेंस, जब नकारात्मक वाक्य बनाते हैं तो इन हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होता है, किसका? डू और डज का।
Father does not read, read का मतलब यहाँ पर है पढ़ना, तो फादर नहीं पढ़ते हैं, पिताजी नहीं पढ़ते हैं। न्यूज़पेपर यानी कि अखबार, एवरी प्रत्येक मॉर्निंग, मॉर्निंग का मतलब सुबह, प्रत्येक सुबह जो है पिताजी अखबार नहीं पढ़ते हैं। Father does not read newspaper every morning. They, अब दे के साथ डू का प्रयोग होता है तो they do not live, इसे लिव पढ़ेंगे, लिव का मतलब रहना, नियर यानी पास या समीप, the school, they do not live near the school, या दे का मतलब वे, वे जो है स्कूल के नज़दीक, स्कूल के पास नहीं रहते हैं। वी, वी के साथ हम डू का प्रयोग करते हैं तो we do not, we do not live, हम नहीं रहते हैं इन इंडिया, इन यानी में, इंडिया भारत, इंडिया में हम नहीं रहते हैं, we do not live in India. You यानी तुम या आप, you do not know, know का मतलब जानना, पता होना, पहचानना। This man, this man यानी इस मैन को, इस व्यक्ति को, you do not know this man यानी कि तुम या आप इस आदमी को, इस व्यक्ति को नहीं जानते हैं। फिर है I do not play, मैं या मुझे, प्ले यानी खेलना, तो मुझे नहीं खेलना है, मैं नहीं खेलता हूँ cricket. I do not play cricket, मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूँ। प्ले का मतलब खेलना, तो नहीं करता हूँ यानी कि नहीं खेलता हूँ क्रिकेट को। फिर है सूरज, सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए डज not speak, speak का मतलब बोलना, the truth यानी सच। Suraj does not speak the truth, Suraj सच नहीं बोलता है। फिर है यहाँ पर आगे, अब यहाँ पर आपको डज या do not जो है नहीं दिखाई देगा। देखें सेंटेंसेस को कि आई, ये है एट, ये जो है ईट, ई ए टी, ईट जो है इसकी सेकंड फॉर्म है, ईट की सेकंड फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म, ईट जो क्रिया है उसकी सेकंड फॉर्म। तो वर्ब की सेकंड फॉर्म का जो प्रयोग है वो सिंपल Past tense में ही होता है। तो ये जो example है ये सिंपल Past tense के यहाँ पर आपको नज़र आएंगे। I ate an apple, an का मतलब एक, एप्पल है जो एप्पल में ए साउंड आ रहा है इसलिए यहाँ पर एन का प्रयोग हुआ है एक ही जगह। आई एट एन एप्पल, मैंने एक सेब खाया। तो ये सिंपल Past tense का जो है वाक्य है। खाया, पिया, लिया, दिया, इस तरीके से वाक्य की एंडिंग होगी, या फिर खाया था, पिया था, लिया था, दिया था, इस तरीके से अनुवाद होगा।
ही बॉट, ही यानी वह या उसने, ये जो बॉट है ये buy, B U Y, buy की सेकेंड फॉर्म है। अ लैपटॉप, एक लैपटॉप, उसने एक लैपटॉप खरीदा, तो खरीदा या गया, इस तरीके से वाक्य की ending. He bought a laptop. फिर है she, she यानी वह, किसी लड़की की बात हो रही है तो she broke, break की सेकेंड फॉर्म है ब्रोक यानी तोड़ना, तो तोड़ा the cup यानी उस कप को। She broke the cup यानी उसने कप को तोड़ा। The cup है यहाँ पर यानी किसी एक पर्टिकुलर कप की बात हो रही है तो the cup. फिर है यहाँ पर ही, वह, वह यानी किसी लड़के की बात है, गिफ्टेड मी, गिफ्टेड उपहार, गिफ्ट का मतलब होता है उपहार में देना, तो उपहार में दिया, मी यानी मुझे, अ बुक यानी उसने मुझे एक किताब उपहार में दी। यहाँ पर गिफ्टेड हो गया, ब्रोक हो गया, बोट हो गया, ये सभी वर्ब की सेकेंड फॉर्म है और यहाँ पर सिंपल Past tense का प्रयोग हो रहा है। आई, मैं, और ये है मेट, मीट की सेकेंड फॉर्म है मेट, हिम यानी उससे, मैं उससे मिला, इन यानी में, the library, library में, मैं उससे लाइब्रेरी में मिला, I met him in the library. आगे है वी, वी हम, सॉ, सी की सेकेंड फॉर्म है सॉ, हमने देखा, अ जोकर, एक जोकर, इन the street यानी स्ट्रीट का मतलब है गली में, इन में, गली में हमने एक जोकर को देखा, सी की सेकेंड फॉर्म सो। तो सारे ये सिंपल Past tense के यहाँ पर वाक्य नजर आ रहे हैं। ही सॉल्व्ड, उसने हल किया, उसने सॉल्व किया, हल किया the problem यानी प्रॉब्लम को, जो उसकी प्रॉब्लम थी, परेशानी थी, यानी कोई प्रश्न होगा, ही सॉल्व द प्रॉब्लम, उसने अपनी परेशानी को हल किया। दे वॉन, विन की सेकेंड फॉर्म, तो विन का मतलब जीतना, जीता, अ प्राइज एक प्राइज, एक इनाम, उन्होंने एक प्राइज, एक इनाम जीता। आई रॉट, अब यहाँ पर राइट की सेकेंड फॉर्म है रॉट, तो मैंने लिखा, हिम यानी उसे, अ लेटर एक लेटर, मैंने उसे एक लेटर लिखा, I wrote him a letter. They informed us, us यानी हमें, इन्फॉर्म्ड का मतलब सूचना दी, इन्फॉर्म किया। दे इन्फॉर्म्ड अस, उन्होंने, दे का मतलब वे या उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया, सूचना दी। ही यानी कि वह, लाफ का मतलब होता है हंसना और लाफ्ट है यानी कि हंसा। ही लाफ्ट टू हियर, सुनकर, हियर का मतलब यहाँ पर है सुनना, सुनकर the joke, वह हंसा सुनकर द जोक, वह जोक को सुनकर हंसा। I gave, give की सेकेंड फॉर्म है गेव, तो गिव का मतलब होता है देना, गेव यानी दिया, मैंने दिया, हिम उसे, सम यानी कुछ, फूड यानी भोजन या खाना। I gave him some food, मैंने उसे कुछ खाना दिया, भोजन दिया। ही कॉट, कैच की सेकंड फॉर्म है, he caught a fish, catch का मतलब होता है पकड़ना, तो पकड़ा। अ फिश एक फिश एक मछली, इन यानी में, द रिवर यानी नदी में से। He caught a fish in the river, उसने नदी में से एक फिश पकड़ी। अब यहाँ पर भी शी का मतलब वह या उसने, तो शी का यूज़ होगा लड़की के लिए और ही का लड़के के लिए। She made, make की सेकेंड फॉर्म है मेड, मेक का मतलब बनाना, तो मेड का मतलब बनाया, उसने बनाया या बनाई। टी है चाय है तो चाय बनाई। फॉर यानी के लिए, अब किसके लिए बनाई? द गेस्ट, जो मेहमान है, मेहमानों के लिए उसने चाय बनाई। She made tea for the guest. फिर आगे है I accepted, मैंने एक्सेप्ट किया his invitation, उसका his invitation आमंत्रण स्वीकार करना। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना और एक्सेप्टेड है यानी सेकंड फॉर्म है तो मैंने स्वीकार किया। I accepted his invitation, मैंने उसका निमंत्रण स्वीकार किया। ही पार्टिसिपेटेड, पार्टिसिपेट करना इन द कंपटीशन, किसी भी प्रतियोगिता में क्या लेना, हिस्सा लेना, पार्टिसिपेट करना, तो पार्टिसिपेट किया, सेकंड फॉर्म है participate, participated second, in the competition प्रतियोगिता में। ही सरप्राइज्ड मी, सरप्राइज्ड का मतलब आश्चर्यचकित कर देना, हैरान कर देना, तो हैरान कर दिया मी यानी मुझे, ही यानी उसने मुझे हैरान कर दिया, सरप्राइज्ड कर दिया। ही did not, अब यहाँ पर did not वाले सेंटेंसेस आ गए हैं, यानी अभी तक तो देखा वर्ब की सेकेंड फॉर्म वाले थे इससे ऊपर, अब जब हम इन्हीं का नकारात्मक बनाते हैं तो डिड जो है इस हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होगा जब हम सिंपल पास्ट का नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं वहाँ पर, और जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सभी के साथ हम डिड का प्रयोग करते हैं। ही did not go, वह नहीं गया, गो यानी जाना, टू स्कूल यानी स्कूल, कहीं जाने की बात आती है तो गो के बाद टू का use. He did not go to school, वह स्कूल नहीं गया, तो किसी ने कोई काम नहीं किया तो वहाँ पर नहीं किया, सिंपल Past tense में did not का प्रयोग होता है। She did not eat, she यानी उसने, किसी लड़की ने, did not eat यानी नहीं खाया, क्योंकि ईट का मतलब खाना, तो खाया, द फूड यानी कि भोजन, उसने भोजन नहीं खाया या नहीं किया।
He did not buy, तो उसने, ही का मतलब उसने, did not buy का मतलब खरीदना, तो नहीं खरीदा, did not है इससे पहले, अ कार एक कार, उसने एक कार नहीं खरीदी। शी यानी वह किसी लड़की के लिए, she did not win, win का मतलब जीतना, तो did not तो नहीं जीता, नहीं जीता the game यानी खेल को। She did not win the game, उसने खेल को नहीं जीता। फिर है दे यानी वे या उन्होंने, did not complete, complete का मतलब पूरा करना, तो नहीं किया, did not complete उन्होंने या उसने, तो यहाँ पर उन्होंने है या वे है, तो they did not complete the task, task का मतलब होता है काम, वर्क, तो they, they did not complete the task, उन्होंने टास्क को, काम को पूरा नहीं किया। I did not meet, meet का मतलब मिलना, तो मैं नहीं मिला, हिम यानी उससे, I did not meet him, मैं उससे नहीं मिला। You did not answer, answer का मतलब होता है जवाब देना, उत्तर देना, तो नहीं दिया तुमने, यू का मतलब तुमने, तुमने जवाब नहीं दिया, उत्तर नहीं दिया। The question, प्रश्न का, करेक्टली यानी सही से, सही प्रकार से, तुमने प्रश्न का जवाब सही तरीके से, सही प्रकार से नहीं दिया। You did not answer the question correctly. फिर है they did not enjoy, they did not enjoy the party, enjoy करना, मज़े लेना, आनंद लेना, तो नहीं लिए मज़े, नहीं आनंद लिया, दे यानी उन्होंने, the party यानी पार्टी का जो है उन्होंने मज़ा नहीं लिया, आनंद नहीं लिया। The dog did not bite, bite का मतलब काटना, तो कुत्ते ने नहीं काटा, हिम यानी उसे, the dog did not bite him, उस कुत्ते ने जो है उसे नहीं काटा। फिर है we did not finish, finish का मतलब ख़त्म कर लेना, आवर हमारा वर्क, we did not हमने, वी का मतलब हमने, हमने हमारा काम ख़त्म नहीं किया, we did not finish our work, तो सभी में did not आ रहा है अभी। फिर है the kids यानी बच्चे, किड्स बच्चे, did not like, like का मतलब पसंद होना, the movie, movie जो फिल्म है वो, the kids did not like the movie, बच्चों को मूवी पसंद नहीं आई। He did not pass the exam, exam यानी परीक्षा, पास करना, उत्तीर्ण करना, तो नहीं किया, ही यानी वह या उसने, तो he did not pass the exam, उसने एग्ज़ाम परीक्षा उत्तीर्ण पास नहीं की।
शी यानी कि वह कोई लड़की, डिड नॉट मेक, मेक का मतलब बनाना, तो नहीं बनाया, उसने नहीं बनाया अ पेंटिंग, एक पेंटिंग, एक चित्र उसने नहीं बनाया। She did not make a painting. He did not get, get का मतलब प्राप्त होना, मिलना, तो उसे नहीं मिली। He did not get, he यानी कोई लड़का, तो उसे नहीं मिली द जॉब यानी कि वो नौकरी, द जॉब वो नौकरी, उसे वो जॉब नहीं मिली। He did not get the job. तो यहाँ पर डिड नॉट वाले सेंटेंसेस किस तरीके से बनाए जाते हैं। फिर देखें वर्ब की वर्ब की जो सेकंड फॉर्म है उसके साथ वाक्य कैसे बनाए गए हैं। डज नॉट का प्रयोग यहाँ पर देखा, पढ़ते पढ़ते सीखा, डू नॉट का प्रयोग सीखा। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से इंग्लिश को पढ़ना यहाँ पर आपने सीखा। तो प्रोनाउंसिएशन के, उच्चारण की, रीडिंग के, ट्रांसलेशन की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं अगली क्लास में।